Hello guys, myself Soumya and I welcome you on this beautiful channel Neetbioworld. So today we are going to study about uh, phylum Ctenophora. So let's get started. तो ये जो Phylum ctenophora है ये एक पार्ट होता है फाइलम सीलेंट्रेटा का, इसलिए ये सबसे स्मॉलेस्ट फाइलम होता है। अब हम बात करेंगे कि ये जो टर्म है Ctenophora ये कहाँ से आया है और इसका मीन क्या होता है। तो इसको डिवाइड किया गया है दो टर्म्स में, टीनोज में एंड फोरोज में। यहाँ पे टीनोज का मीन होता है कॉम्ब एंड फोरोज का मीन होता है प्लेट्स। ठीक है, ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी में कॉम्ब प्लेट्स प्रेजेंट होती हैं उन्हें कहा जाता है Ctenophora. Now next point, it includes comb jellies and sea walnut. ठीक है, इसके अंदर comb jellies and sea walnut भी आते हैं। Comb jellies and sea walnut important point है। Now third point, their habit. So they are heterotrophic in habit, मतलब ये दूसरे एनिमल्स डिपेंड होते हैं अपने फूड के लिए। Now next point is habitat, मतलब इनका जो रहन सहन कैसा होता है, तो ये मोस्टली मेराइन होते हैं। जितने भी इसमें इसके जो मेंबर्स होते हैं वो सब एक्वाटिक होते हैं, इसलिए मेराइन होते हैं और इनमें और ये फ्री स्विमिंग होते हैं। ठीक है, फ्री स्विमिंग करते हैं, ये इनका कोई ग्रुप नहीं होता है, फ्री स्विमिंग। अब हम बात करेंगे इनकी सिमेट्री की। सिमेट्री, तो इनकी जो सिमेट्री होती है वो बाई रेडियल होती है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट पॉइंट, सिमेट्री के बाद आता है हमारा सिलोम। तो ये जो एनिमल्स होते हैं वो ए सिलोमेट होते हैं, इनकी बॉडी में सिलोम जो है वो प्रेजेंट नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? बिकॉज ये लोअर नॉन कॉर्डेट्स में आते हैं, इसलिए इनकी बॉडी में सिलोम जो है वो प्रेजेंट नहीं होती है। Now germ layer, so in germ layer they are triploblastic. ठीक है, इनकी बॉडी में outer ectoderm, inner endoderm and middle layer जो उसका आता है मीजोडर्म, ये तीनों ही इनमें प्रेजेंट होती हैं। That's why they are triploblastic. Now level of organization, अगर हम इनकी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं कि ये कौन से लेवल में आते हैं, तो ये आते हैं टिश्यू लेवल पे। ठीक है, so they show tissue level of organization. इतना काट देना और क्या। Now digestive system is present. ठीक है, इनकी बॉडी में डाइजेस्टिव सिस्टम ही ओनली प्रेजेंट होता है और बाकी जो होते हैं like, uh, circulatory, skeleton, respiratory and excretory system is absent. इनकी बॉडी में circulatory, skeleton, respiratory, excretory and जो चारों जो, जो इसके सिस्टम है वो चारों इनमें एब्सेंट होते हैं। तो ये मेन पॉइंट है कि ये, ये सिर्फ एक ऐसा फाइलम है जिसमें ये चार चार सिस्टम से एब्सेंट है, इनमें सिर्फ डाइजेस्टिव सिस्टम ही प्रेजेंट होता है। Now third point, nematocytes are absent. Instead of them Colloblasts, colloblasts are present, colloblasts are present for catching और कैप्चरिंग दी फूड। ठीक है, इनकी बॉडी में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल जिनको कहा जाता है कॉलोब्लास्ट, ये प्रेजेंट होती हैं। इनमें नेमेटोसिस्ट की जगह ये कॉलोब्लास्ट सेल प्रेजेंट होती हैं जो कि हेल्प करती हैं, अ, फॉर कैचिंग द फूड, ये हेल्प करती हैं फूड के कैप्चरिंग में। Now second point, nervous system. तो इनका जो नर्वस सिस्टम होता है वो कैसा होता है? So nervous system is diffuse type. इनका जो नर्वस सिस्टम होता है आपस में वो डिफ्यूज्ड होता है। और हम बात करेंगे इनके रिप्रोडक्शन की, तो ये जो होते हैं वो मोनोशियस होते हैं। ठीक है, एक ही बॉडी में दोनों मेल एंड फीमेल जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो प्रेजेंट होते हैं। So they are monoecious. Now next point, regeneration and paedogenesis are present. ठीक है, इनकी बॉडी में रीजनरेशन एंड पैडोजेनेसिस दोनों ही प्रोसेस जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे इनके लार्वा की। लार्वा, तो इनकी बॉडी में साइडीपिड नाम का लार्वा प्रेजेंट होता है। यही एक लार्वा होता है जो टीनोफोर्स में देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे इनके एग्जाम्पल्स के बारे में। ठीक है, तो इन एग्जाम्पल्स देखते हैं। वैसे तो सारा हमारा बहुत छोटा है तो इसलिए इसके जो एग्जाम्पल्स हैं वो भी बहुत कम होते हैं। मोस्टली, अ, मैक्सिमम से मैक्सिमम इसमें दो तीन ही इसके एग्जाम्पल आते हैं। इसमें आता है हमारा टीनोप्लेना, Pleurobranchia and velamen. ये कुछ इसके इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं Phylum ctenophora के, ठीक है। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो इसका लार्वा होता है, जिसका नेम होता है साइडिपेड लार्वा। तो हमारा जो वीडियो है यहाँ पे एंड होता है। Thank you so much.